यह सारे घर शेखों के आपर यह मतलब के लोग किर्केट गरा भी खेलते हैं और यह ट्रैंपोलीन ज्याने के जूले आए हुए हैं तो बच्चे एंज्वाय कर रहे हैं देखो भई इस इस पाकिस्तान सजी राम राम कोमल व्यूटी पारलर उर्दू में लिखा हुआ है पाक क्या रेट चल रहा है इनका हेलो एंड वेलकम बैक टू माइन यू व्लोग तो दोस्तों आज मैं आपको इस व्लोग के अंदर बैसिकली घुमाने वालों पाकिसान का एक छोटा सा शहर जिसे साधकाबाद का नाम दिया गया है तो साधकाबाद एक सिटी है बहुत प्यारा सिटी और पंजाब का आखरी शहर है तो यानि के इस व्लोग के अंदर में आपको दिखाऊंगा कि पाकिस्तान बेसिकली होता है कैसा है तो आपको थोड़ा सा एक्स्प्लॉर कराऊंगा पाकिसान का मतलब कि यहां के जो हमारा आभी में गाउं में घर के बाहर इर खड़ा तो यह मेरे साथ चलने वाला है तो हम दोनों एक्स्प्लॉर करने वारे हैं स्यादगाबद सिटी ऑफ पाकिस्तान तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस व्लोग को आगे बढ़ते हैं तो बेसिकली मैं आपको सबसे पहले दिखा दूं तो यह रास्ता जो है यह इस रास्ते सम गली है यह सारे घर है और यह सारे हिंदू भाई लोग है ठीक है और अभी बेना टाइम वेस्ट किये हम चलते हैं बाजार की तरफ याने कि घूमते वह चलेंगे हम भी थोड़ा सो गुमने के लिए जा रहे तो हमने सोचा कि एक विलोग बना दिया रहे और आपके साथ भी शेयर कर दिया रही आपको भी दिखा देंगे बेशीकली पाकसन कैसा होता है तो अभी झार है हम घूमते हैं और आपको भी दिखाते रहेंगे ठीक है यह देखें बशेये यह मतलड के गर बन रहा है यह देखसीं हमारे हिंदू भाई है पॉलिटिकर लीडर हैं जिनका ना यह ले देखें जिए आइसक्रीम की जो है साइकल जिसके पर iSkin बेच ते हैं कुछ इस तरह की होती है पाकिसान के अंदर यह निया साइसक्राइब करने के लिए और ट्रीक्षा मेश्यूंस सेर्फ ट्रॉब यह जी रिक्षा पाकिसान का रिक्षा यह देखें कोछ इस तरह का होता है ठीक है और यह गलियां यह पाकिसान है वही देख सकते हैं ठीक है बाकि यह देखें यह जिनको शेख बोलते हैं शेख आपने सुना होगा शेख एक कास्ट होती है तो वह शेख लोग यहांबर इसे भी बैठे हूए यह देखें यह सारे और शेखों के हैं शेख बैठे वहाएं शेख बैटे हुए हैं ठीक है है और सामने जो है यह कभ रिस्वा ने चीजिस ना यह देखा हए यह चोटी सी शाप यह देखें आशिर शाहिद करियना स्टोर ठीक है और यह आगे चलते हैं और आपका विजट कर बाते हैं क्या चिसा हाँ ट्रैंपोलीन दोस्ते यह देखें यह कबरिस्तान के साइड में एक छोटा सा एक प्लेस छोटी से जगह है जहां पर यह मतलब के लोग क्रिकट गरा भी खेलते हैं और यह ट्रैंपोलीन ज्याने के जू देखो आप यह लें देखो भई दिस इस पाकिस्तान अब यह देखो जी बिल्कुल यह नाई की दुकान है यह देखें यह ने के बाल वरा काटने वाले नहीं चाचा क्या लें ठीक है तो यह इस तरह से मतलब के घर के साथ अपनी शौप बना दी जाती है और घर के साथ ही दूकान लगा लेता है कि अथर रहने की यह देखें और याटरिक की शौप है यह धानी तो यह देखती है अब आजी विल्को लेकोर चॉप यह देखें यह दर्जी की शौप है यह देखें यह काम कर रहे है यह दर्जी की शौप है यह है यह गां यह तो इनका यानिके मकान बन रहा है तो इनका यह ने के मकान बन रहा है परला कैशी है पेट्रोल होता है तो बाइक का थोड़ा सा इशू हो गया है ठीक है तो चलो हम आगे चलते हैं और आपको मज़ीद और चीज़ें विज़ेट करवाते हैं यह विलोग बहुत कमाल का बनने वाला है आप लोगा ने इस विलोग को कम्प्लीट देखना है ठीक है अच्छा वागी दोस्तों यह महाहौल है यहां का यह देख सकते हैं ठीक है अब यहां यहां वर दोस्तों है ब्यूटी पार्लर कॉमल ब्यूटी पार्लर उर्दू में लिखा हुआ है इनके यह देखें यह घर है साथ में और साथ ही यह शौप बना दियाने के ब्यूटी पार्लर उपन कर लिया पाकिसान के अंदर आपको ने एक बड़ी ही कामन चीज देखने को मिलेगी और वह यह हैं पाकिसान के अंदर जो हैं वह रोड्स नहीं बनी जो भी होते हैं ठीक है बाकी यह देख सकते हैं यह रोड का हाल और कुछ इस तरह का है जी यह पाकिस्तान देखो भी दो तीम का मैंने बजट आया था रहां पाकिस्तान के वां खें भी तीन-टीन लोग यहने के सवार होती है यह देखें ज्यालोग यहां तक यह नहीं पाकिसान हैं औरो फास्टन और पोस्ट dwarf 2016 Angeles पारनामे यह जुगार देखते हैं तो लोग कहते हैं कि अभी पाकिसान को पर करजा कैसे चड़ गया तो यह सोचन वाली बात है और डेफिनेटली पाकिसान काफी प्यारा शहर है मतलब मुल्क है कंट्री है और आज आपको उसका शेर विजट करवाएंगे साधिकाबाद ठी अंधी अचे भाई कहां गये थे पेट्रोल डलवाने और सब ठीक है बस ठीक है जबर्दस हम जा रहें बादार गुमने के लिए आयो चलना है तो अच्छा चलो ठीक है तो मतलब कि यह भी आएक हमारे हिंदू भाई थे इनका नामजी कुमार है तो यह भी बाइक रिपैरि किसी की शॉफ है को डरजी है कोई रिपैरिंग का काम करते है और यसे मेरे जो यह रोड या सफी काफी पुरानी रोड तो इसलिए जो यह रोड है थोड़े सी थूटि फूटि है फीर नतिक और यह सीधा में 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 मेंड रोडन वहां से आगे सीधा ऑगान से बजाएगे इन आपको नजर आ रहे हैं ठीक है तो यह छोउआर का खेत है सालски भए ठीक है ना पाकिसान के पास पैसा है या नहीं है वो तो कोई पता नहीं है ठीक है लेकन पाकिसान की जो अवाम है ना उनके पास जुगाल बहुत है ठीक है और अभी राज भाई यह बता रहे थे कि यह जो में रोड अभी आपको में दिखाने वालों यह में रोड जो है बेसिकली एससे टुटी-फुटी हुई है इसको आइज साल से उपर हो गया है लेकन अभी तक यह रोड बनी नहीं है तो इसलिए वह कह रहे थे राज भाई कि जब बाइक को पर जाता है ना इस रोड पर चल कर तो इतने जंप लगते हैं कि इंसान के गुर्दे भीपड़े भी हिल जाते हैं तो पेड में दर्द हो जाता है तो डेफिनिटली बाइक यहां पर लोकल है पाकिसान के अंदर और पत्थर डाले हैं लेकिन उसके ओपर फिर जो है वह रोड कंप्लीट बनाई नहीं अभी तक यह वह रोड में रोड जो बजार की तरफ जाती है लेकिन यह भी कंप्लीट नहीं बनी अभी तक डेट साल हो गया जैसे मैंने बताया ना तो अभी थोड़ा सा और सफर हम आके तो थड़ा और जाएंगे ठीक है तक्रीबन मेरे ख्याल से आप 200-300 मीटर दूर है 200-300 मीटर दूर जाने के बाद रोड फिराके सही आ जाती जो बनी हुई है लेकिन यह जो हिस्सा है यहां से लेकर वह काफी आगे तक आइंग 15-20 किलोमीटर दूर तक यह रोड डूटी हुई है आगे गाउं की तरफ ठीक है बागी यह देखें यह जी घोटा ठीक है यानिक है ठंडा शर्बत यहां पर बनाकर यह सेल कर रहे हैं तो यह एक काफी बड़ा यानिक आप कह सकते हैं एक जैनाने स्टॉल लगाया हुआ है इस तरह की कार होती है यह देखें रिक्षा में आप लोगों को अल्रेडी दिखा चुका हूं तो दोस्तों यह तो अभी कुछ भी नहीं है थोड़ा सागे चलेंगे इससे फिर भी कुछ ना कुछ बैटर चीज़ें आपको देखनों को मिलने वाली है मतलब कि अच तो तो मैं बैसिकली यह बता रहा था कि हमारा जो यानि के शहर के बिल्कुल नजदीक पड़ता है जो यानि के शहर से करीब गरीब पड़ता हो ना तो कसबा है तो जो आमने आपको दिखाया तो उसका माउल थोड़ा सा खराब यानि के थोड़ा सा तो इसलिए जो है वहां पर इतनी डेवलोप्मेंट नहीं अच्छी ठीक है वह आपको भी देखनों को मिलने वाली हैं जस्त 5-10 मिनिट वैसे 5-10 मिनिट हमें लगेंगे वहां पर पहुंचने में आप जस्त कुछी सेकंड़ों में भी देखने वाले हैं आप जाएना तो 10 मिन पैदल जा रहे हैं यह मैक्समम 20 मिनिट लगेंगे बाजार पहुंचने में ठीक है वाकिया यह देखें यह रोड सामने आ चुकी है तो अभी रोड यहां से रोड काफी अच्छी जो है वह स्टार्ट हो जाती है ठीक है तो यह देखें 1122 यानिके एंबुलेंस ही है आकसान के अंदर कुछ चीशतरा के आमबुलेंस होती है और इससरफ यह टाउन है इसके अंदर आइफल टावर भी लगा हुए है चोटा सा ठीक है मैं आपको न आज जूम करके दिखा देता हूं आइफल टावर यहां पर लगा हुए है यह यह आईफल टावर है विए इसके गौर्मेंट पाठीक है तो यह गर्ल्ड डिगरी कॉलज है यह रोड जो है अंदर जाकर सीधा और यह कारवाश यह देखें कारवाश सर्वेस है यहां पर यह दिख से आप ठीक है और इसी के उपाउसेट साइट पर यह सामने पंप है पैट्रॉल पंप यह देखें भई ठी यह देखो कैसे लगडियां लेकर जा रहे है रक्षे को पर फटे वाले रक्षे पर इसको फटे वाला रक्षे हम बोलते हैं ठीक है और यार गर्मी भी बहुत है लेकर फिर भी आज मौसम कुछ ना कुछ ठंडा है नॉर्मल है वरना तो 40-45 डिगरी से कम गर्मी होती ही नह लेकर आज फिर भी आज फिर जो है हवा चल रही है और मौसम अच्छा है सुबागे टाइम वह बादल थे यानिके क्लाउडली मौसम था सुबागे टाइम पे तो इसलिए मौसम सही है आज और इसलिए ज्यादा गर्मी नहीं हो रही है अब हलका फुलका पसीना आ रहा है वारना तो इतनी गर्मी होती कि बाहर निकला नहीं जाता है यह फ्रोड़ा से लंबा भी हो रहे है लुप लिप लिए पाकिस्तान पूरा दिखाने साथ का बाद एंख्यार इतना अच्छा है यह फिलकुल अर आज महीं कह रहे हैं कि विलॉग फ्रोल्श हो गए होगा यह और डेफिनेटली लंबा ही विलोग है यह थोड़ा सा क्योंकि पैदल हम जा रहे हैं ठीक है बाजार की तरफ और आपको एक चीज अच्छे से दिखाएंगे बाजार की आपको बाजार पुरा विजट करवाएंगे साधिकाबाद का जो हमारा सिटी है वह आपको एक्सप्लोर कर आप लोग ने कई वीडियोस में देखे होंगे छोटा शेयर कैसा होता पक्सान का वह आपको दिखाने वाले हैं ठीक है और दोस्तों इस रफ जो है यह बरफ का कार खाना है इस साइड पर यह देखें सामने तो बरफ की यानगे फैक्ट्रिया बोल सेते हैं यह देखें अब भी जोड़ी और मतलब के और मतलब के पैदल चल रहे हैं तो बिलॉग भी बना रहा हूं साथ में तो गर्मी ओर यह पसीन आ रहा है है यह है दस पंदरा मिंट ओगें बाकी 10 मिंट और एं सिरफ 10 मिंट और फिर बाजार में इंटर हो जाएंगे ठीक है इस चैनल पर यह मेरा लाइफ का सबसे बड़ा विलोग अने वाला है यहां पर एक और पंप आ चुका है यह देखें पी एस ओ ठीक है तो यह पेट्रोल पंप है यह देख सकते हैं ठीक है यह देखो भई यह घर कितना खूबसुरद है यह यह देखो दो बच्चे बैठे में नहीं ठीक है श्रह capable यह देख रहें इस रोड को पिछले एक साल के अंदर के अंदर तीन बार बना दिया गया है यह दक सब्सकूरण हो अब तो इस बेस पर कोई बजट नहीं आया और किसने रोड जो पर फोकस नहीं दिया तो रोड इसलिए पनी अरे यह के ट्रॉली है यह बतने क्या लेकर जा रहे हैं गंदम ॐसका यह घुच्छ उपम पहुंच चुके हैं इसका असक्या पार्क इसका असल नहीं में आसकरी पार्क है और यह पार्क काफी पुरान है और पीछे में आप देख रहे हैं यह जो है यह आवर ब्रीज यह दिखाए यह ढूर ब्रीज यह यह पार्क बना हुआ है जो कि आप कि देख सकते हैं ठीक है तो यह है पारक है और यह स्टार्टि में बना तो यह इनिकोन पार्क सब्किला हुए जोना उसके का भी की जोए है देख़पाल अच्यारी है और यह भी तो काफी यह यह आये तो काफी मतलबस्ट पूरा पार्क है और इसके आगे फिर बाजार स्टार्ट हो रहा है तो अभी हम जाएंगे सीधा बाजार और आपको बाजार का विजट भी अभी करवाएंगे तो दोस्तों अभी जो हम आज के बाहर असकरी पार्क से बाहर निकला आएं और आपको दिखा देते हैं तो इस साथ यहां पर यह है चोक और यह बहुत बड़ा कप रखा हुए तो इसको जह कप रखने के विज़ाशिस का नाम कप चोक इसका नाम रख दि और सप्की ये माहुल हम आ अभी आगे चलते हैं और आपको जए बाजार दिखाते हैं यह का बाद का सटी है और साथ यहिस्तोरंकल सटी है क्योंकि इस शचिह की जिएन्हार शाल बाफ्वे इंबबब्ह रावी मनाई जाती है यह वाहिच वाहिड है शैर है जहां पर शोर मैं यह कहरा था यहां इसकी अलतिया सरी का नाम सथकाबत य हम यह सिटी है और यह बजार के तरफ छप्स ऑज नाम का अब लांगे फ्राइडाय थे जा भी गांग शॉफ्राइड गांगे- तो ज्यादातर जो शौप से दुकाने जो बंद होती है ठीक है तो यह देखिए फ्रत जो दुकान इस यह देखें यहां पर बंद ठीक है और यह कईदयाजम बजार है इस बजार का नाम बाधार है कि यह और इस तरफ अगर हम जाएं तो यह पिर आ देखें हम पहुंचे हैं मुबाइल मार्कीट जो सअथकाबाद की म difference would ग्वाब बहुंशे हैं तो आपको दिखा अजिये देखा है यह मोबाइल मार्किट यहां कि साथ का साथ आप देख सकती है तो यहां तक जो है वो एंड हो जाता है यहां तक मुबाइल मार्केट यानिक खतम हो जाती है और यह साइट से फिर जह है एक और बाजार स्टार जाता है जिते फैसल बाजाता है तो यह साथकाबद का फैसल बाजार है यह बर भी डिफरेंट दुकाने और शाप से जैसे कि आप देख रहें यहां पर यह देखें कपड़े के दुकाने हैं ठीक है शूज वगरा इस तरह के दुकाने यहां पर महुजूद हैं यह देखें और जैसे मुन बताएक आज फ्रै एक संदाई चांग तो दोस्तों अभी हम जा रहें वापस घर की तरफ तो अभी जा रहें घर की तरफ आपको पूरा बाजार दिखाया और हमारा जो पूरा नहीं दिखाया जितना होस्तों का हमने आपके साथ वह पार्ट शेयर किये और यहां पर देखें यह यह फ्रूट के स्टॉल यानिके जो यह देखें आम है यह फ्रूट्स आम पड़ा हुआ है और केला भी यह सारे स्टॉल लगे हुए है ठीक है और उनके पास चलते हैं वह भई बुला रहे हैं तो यह देखो भई है आपका अधनान आपका जमशेद सब्सक्राइब यह आगे दानिश कुमार यह हमारे दोस्त हैं और वह मेरे चाचा जी है अशोक कुमार क्या क्या रेट चल रहा है इनका दोसो रुप है किलो तो दोस्ते यह आडू है इनको आडू बोलते हैं तो यह आडू इनका रेट चल रहा है दोसो रुप है अच्छा अगर हम लेना चाहें तो फिर क्या रेत करोगे कितना यह रहत होगी भाई कह रहा है कि आडू आडू आपको अच्छे डाल देंगे लेकिन रेट जो वह कम नहीं होगा दोसो ही रेट रहेगा इसकी जाब जाब क्या रेट है 120 तो सई यह देखो भी यह आप है कौंसा यह कौंसा आम है इसा आम कौंसा में एस इसे सफएद चांसा हाँ तो दोस्तों यह देखें यह यहां पर आम फूर्ट्स की रीडियां यहर देक्स्क्ति है आप फिक है और यह है मेरे चाचा जी तो यह भी फूर्ट्स लेने आया और यह देखें केला यह शायD BABBA जी बेच रहे हैं बाबाजी क्या आले आपके यह दोनों रेड़ी आपकी है क्या चल रहा है इनका देट सो और केले का सो से डेट सो अच्छा अलग अलग अच्छा यह देखें दोस्तों यहाँ पर यह रेट हैं पाकिसान के अंदर फुरूट्स के जो कि आप देख सकती हैं अर उनके जो है रेट सो पी आपको बताए कि बढ़ी क्या रेट चल रहा हैं तो काफी हाई रेट और और बाधे नहीं प्रूट्स प्रूट्स नहीं रहा है पर आप यह पर गंखानों क्या अले क्या रेट चल रहा है कशु ऐदक अग्थान है तो वह अंकल की लेज़ा कर रहें इस ऑर हो री हम भी शाल साइब कर और Nada में गज़ा He आपफाई की तरह से बाखते हैं हर चीज़ में इसे ओधरया तरनों आपिर दिल्स आण पर विडियो को लायक करें और चैनल को नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब करें बागे मिलते हैं नेक्स व्लोग में तब तक लिए अपना बहुत सारा ख्याल रिखेगा थैंक यू सुमझ भारोचिंग लव्यू टेक किर एंड बाए बाए